हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं Vardan Pakwan, सबसे सीधा सबसे सरल, और मैं हूं आपके साथ प्रतिभा श्री सिंह। अक्सर हमारे घर में रोटियां बच जाती हैं जो बासी होती हैं और हम उन्हें खाना नहीं चाहते हैं, उन्हें फेंक देते हैं या फिर नॉर्मल हम चाय के साथ गर्म करके उन्हें खा लेते हैं। आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए उन्हीं बची हुई रोटियों का बहुत ही टेस्टी नाश्ता। तो सबसे पहले मैंने यहाँ दो roti ले ली हैं और हमें क्या करना है, इसको कट कर लेना है। ये नाश्ता बनने में बहुत आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। आप एक बार इसको बनाएंगे तो यकीन मानिए आपको बहुत पसंद आएगा। और मैंने यहाँ पे सारी रोटियों को कट कर लिया है और देखिए इस तरह से हमें इसको काटना है। तो जैसे काजू कतली होती है ना, तो उसी तरह से हमें इसको काटना है। और यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि जैसी डिज़ाइन मैं बना रही हूँ, यानी जिस तरह से मैं कट कर रही हूँ काजू कतली के साइज में, आप वैसे ही बनाएं। आपको कोई और डिज़ाइन आती हो तो आप वैसे भी बना सकते हैं। तो यहाँ एक पीस मैं आपको उठा के दिखा देती हूँ। देखिए इस तरह से हमें अपनी roti को कट करना है, बिल्कुल काजू कतली की तरह। और इसी तरह मैं सारी रोटियाँ कट कर लूँगी। तो यहाँ देखिए सारी रोटियों को मैंने कट कर लिया है और कुछ इस तरह से मैंने इसको रखा है। तो ये दो रोटियाँ ली हैं मैंने, आप चाहें तो इससे ज़्यादा भी नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं। और चलिए हम नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। और यहाँ पे एक कढ़ाई ली है जिसको मैंने गैस के ऊपर गर्म होने के लिए रख दिया है और उसमें मैंने डाला है दो चम्मच के करीब तेल। तो मैं यहाँ सरसों का तेल ले रही हूँ, आप चाहें तो घी वगैरह का भी यूज़ कर सकते हैं। तेल को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे और इसमें मैं डालने वाली हूँ एक चम्मच काली सरसों के दाने यानी मस्टर्ड सीड्स। अच्छे से इसको चटक जाने देंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच के करीब जीरा। तो जीरे को भी यहाँ अच्छे से चटक जाने देंगे और जब ये जीरा चटक जाएगा तब मैं इसमें डालूँगी प्याज। तो एक बड़ा प्याज लिया है मैंने, जिसको इस तरह से थोड़ा बड़ा काटा है क्योंकि इस नाश्ते में थोड़ा सा बड़ा प्याज अच्छा लगता है। आप चाहें तो बारीक बारीक प्याज भी काट सकते हैं। और इसको डाल देंगे और डालने के बाद हमें इसको चलाते रहना है यानी भूनना है। तो यहाँ प्याज मेरा अच्छे से भुन गया है और अब मैं इसमें डालूंगी हरी मिर्ची। तो यहाँ एक हरी मिर्ची ली है जिसको मैंने इस तरह से टुकड़ों में काट लिया है, इसको डाल देते हैं हम। अगर आप ये नाश्ता बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्ची न डालें। और इस नाश्ते को आप basi roti से ही नहीं ताज़ी roti से भी बना सकते हैं।
तो यहाँ पे प्याज मेरा अच्छे से भुन गया है, बहुत ज़्यादा इसको नहीं भूनना है। और अब मैं इसमें डालूँगी एक बड़ा टमाटर, जिसको इस तरह से मैंने कट कर लिया है। अच्छे से इसको क्या करते हैं, हम मिक्स कर देते हैं। और इसको मिक्स करने के बाद डालेंगे हम इसमें कुछ मसाले। तो मसालों में सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच के करीब ये हल्दी पाउडर है। और अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ी सी, यानी एक चौथाई चम्मच के करीब यहाँ लाल मिर्च पाउडर है। और अब मैं इसमें डालने वाली हूँ मैगी मसाला। तो इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अगर आपके पास है तो आप डालिए, वरना आप अपनी मनपसंद सब्जी मसाला या फिर पास्ता मसाला कुछ भी इसके अंदर डाल सकते हैं। तो इसको थोड़ा सा मैं डाल दूँगी और इन सारी चीज़ों को एक बार हम चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद मैं इसमें डालने वाली हूँ नमक। तो यहाँ आधा छोटा चम्मच के करीब नमक ले लिया है, या स्वाद अनुसार आप नमक ले सकते हैं। इसको हम मिक्स कर देंगे अच्छे से अपने इस टमाटर प्याज के अंदर। और यहाँ थोड़ी देर हो गई है और आप देख सकते हैं नाश्ता हल्का सा गल गया है। और इसमें अब मैं डाल रही हूँ एक गिलास के करीब पानी। तो दो roti के लिए मैंने यहाँ एक गिलास पानी लिया है। आप अगर चार roti बनाएं तो फिर दो गिलास पानी ले लीजिए। और अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे हम और अच्छा सा इसमें एक उबाल आने देंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं पानी में एक अच्छा सा उबाल आ गया है। और अब हम डालेंगे अपनी ये कटी हुई रोटियाँ, जो हमने डिज़ाइन काट के रखी थी ना रोटियों की, वो roti हम इसके अंदर डाल देंगे और इसको मिक्स कर देंगे हम। और इसको ढकने की कोई ज़रूरत नहीं है, बहुत जल्दी ये सॉफ्ट हो जाती हैं। तो इस तरह से हम इसको चलाते रहेंगे और एक मिनट के अंदर ही ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगी। और अब मैंने यहाँ पे ले लिया है नींबू, तो इसके रस को हम इसके अंदर निचोड़ देंगे। तो आप जिस हिसाब से खट्टा खाना चाहते हो तो डाल सकते हैं, नहीं खाना चाहते हो तो आप इसको स्किप कर दीजिए। और अब मैं बिल्कुल लास्ट में इसमें डालने वाली हूँ, और लास्ट में मैं इसमें डालने वाली हूँ एक चौथाई चम्मच के करीब गरम मसाला पाउडर। और ये पाउडर हम इसलिए डाल रहे हैं थोड़ी सी खुशबू आ जाए। वैसे हमने इसमें जो मैगी मसाला डाला है उससे बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। कोई भी और मसाला हमें डालने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी मैं यहाँ पे गरम मसाला डाल रही हूँ। आप चाहें तो डाल सकते हैं, वरना इसको भी आप स्किप कर सकते हैं। या आपको कोई और मसाला पसंद हो जैसे जीरा पाउडर वगैरह भी डाल सकते हैं। और अब मैं यहाँ पे डालूँगी हरी धनिए की पत्ती, जिनको इस तरह से मैंने धुल के कट करके रख दिया है। इसको डाल देंगे हम अपने नाश्ते के अंदर। तो इसको बिल्कुल बिल्कुल लास्ट में हमें डालना है, जिससे इसकी खुशबू हमारे नाश्ते में अच्छे से आए।
और ये देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ क्या बढ़िया इसमें कलर आया है और हमारा नाश्ता roti का बनके तैयार हो गया है। तो इसकी प्लेटिंग भी करके मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ पे।
और ये लीजिए, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस, बहुत झटपट से बनने वाला हमारा roti ka nashta बनके तैयार है। और अब मैं इसके ऊपर डाल दूँगी थोड़ा सा केचप। और केचप डालने के बाद थोड़ा सा इस पर रख दूँगी धनिया पत्ता ऊपर से, जिसे देखने में थोड़ा अच्छा लगे। तो इस नाश्ते को आप बनाइए, खाइए, आपको बहुत पसंद आएगा। और इस नाश्ते को खाने के बाद आप बाज़ार से जो मैगी पास्ता लेके आते हैं ना, वो लाना बंद कर देंगे, इतना ज़्यादा टेस्टी है। बिल्कुल वही स्वाद आता है इसमें जैसे मैगी और पास्ते के अंदर आता है। तो आपका जैसा मन करे वैसे बनाइए। आप ताज़ी roti से इसको बना सकते हैं, आप basi roti से इसको बना सकते हैं। इसको बनाइए, खाइए और खिलाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये नाश्ता आपको कैसा लगा। वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिएगा इसे अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ। Thank you for watching. Bye bye everyone.